चमगादट पशु और पक्षी की कहानी बहुत समय पहले की बात है जंगल में शांती से रहने वाले पशुओं और पक्षियों के मध्य किसी बात को लेकर अन्बन हो गई ये अन्बन कितनी बड़ी की दोनों पक्षों में युद्छिड गया पशुओं की लंबी चोड़ी सेना थी जिसमें राजा शेर के अतिरिक्त लोमडी, बेडिया, बालू, जिराफ, सियार, करगोश जैसे कहीं छोटे बड़े जानवर सामलते वही आकाश में विचरन करने वाले पक्षियों की सेना भी कुछ सकम नहीं थी उसमें चील, गीद, कोवा, कबूतर, माइना, तोता, साहित कई पक्षी सामलते चमगादड बोग परिशानता उसे समझ नहीं आ रहा था कि किसकी सेना में सामलत हो उसे अकेले देख पक्षी उसके पास आये और उसे अमंतरत करने लगे चमगादड बाई आओ हमारा साथ दो मैं तुमारा साथ कैसे आ सकता हूँ देखो मुझे पंखटा दिया जाये तो मैं तो हुप्भू चुए किये समान दिखता हूँ मैं तो पशू हूँ मुझे श्रमा कर दो चमगादड ने उत्तर दिया चमगादड का उत्तर सुन पक्षी चले गए पक्षियों के जाने के बाद पशू की मंडली उसके पास आई और बोली हरे बाई यहां अकेले क्यों बैटे हो आओ अमारे सेने में आ जाओ तुम्हें मेरे पंक दिकाई ने देते मैं तो पक्षी हूँ केसे तुमारी सेने में सामलत हो जाओंगा चमगादड ने अपना पला जाड़ा पक्षू भी चले गए कुछ दिन बाद पक्षियों और पश्यों की अनबन समाप्त हो गया दोनों पक्षों में मित्रता हो गई जंगल में मंगल हो गया सभी आनन मनाने लगे उनें आनन मनाता देख चमगादड ने सोचा कि अब मुझे किसी एक दल में सामलत हो जाना चाहिए वो पक्षियों के दल में पास गया और उनसे निवेदन किया कि वे उसे अपना दल में ले ले किन्तु पक्षियों ने यह कह कर मना कर दिया हरे तुम तो पशु हो ऐसे में तुम हमारे दल में किसे आ सकते हो मुह लटका कर चमगादड पशु के पास पाउंचा और उनसे भी यही निवेदन किया पशु ने भी उसे अपने दल में स्विकार नहीं किया वे बोले यह तुम भूल गए हो कि तुमारे पंक है और तुम एक पक्षी हो चमगादर क्या करता वह समझ गया कि अविश्यकता पढ़ने पर साथ ना देने पर कोई भी मित्र नहीं रहता तब से चमगादर अकेले ही रहता है सीख अविश्यकता पढ़ने पर सदा दूसरों का सहायत करना चाहिए मोकसा फरत का कोई मित्र नहीं होता